हेलो दोस्तों वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल सुरज पटेल एजूकेशन में आप सभी का स्वागत है दोस्तों यह वीडियो काफी इंपोर्टन है सभी स्टुडेंट के लिए विकोस यह जो आपको देख रहे हैं यह जो ट्वीट टेक रहे हैं यह ट्वीट किसका है और लेटर टूडे तू दप्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तूचेंज दगावर्नर ओफ महारास्ता सुन और उनका हैस्टेक्स भी क्या है गोबेक को सारी दोस्तों कहने का मतब इस जो हेड्लाइन में लिखा हुआ है कि जो हमारे गावर्नर है जो आपने थमनेल भी देख ल है कि एक्चुली करना क्या चाहिए ऐसे सिच्वेशन पर भी वह एक्जाम कंड़क करने के लिए सोच रहे जो कोवी 90 चल रहा है सभी स्टूडन फ्रस्टेट है मेंटेली फिजीकली लेकिन फिर भी वह एक्जाम लेने के पीछे पर और उन्होंने तो खासकर मेडिकल के इऑ एक्जाम लेने वाले और जब तक कि जुलाई को पूरा तो नॉक्डाउन रखा हुआ है कि जुलाई मान्त में कुछ भी नहीं होगा ना कॉलेग चाल यहाँ ना स्कुल चालो होगा तब भी एक्जाम कंड़क करवाया कैया कोई बात न ही बच्चे एक्जाम देने वा तो उन्होंने इसमें जिका यही दिखा लिए लिखा है कि जो गवबर ओफ महारास्त्रा है उन्हें हटाईars ठीक है और दोस्तों यह पूरे यह पूरे जो समरी इसमें मैं पूरा संश मरी बता देता हूँ क्या और फिर देन में अपने भी ओपिने इसमें एड करूँगा दोसे पूरे लेटर में लिखा हुआ है कि जो कोविन नाइंटी चल रहा था यह कोविन नाइंटीन को देखते हुए हमारे जो सीम है ठीक है उधर ठाकरे सर उन्होंने अनौंसमेंट किया था कि हम किसी भी अनौंसमेंट आ रहा था वह अनौंसमेंट आ रहा था उधर सर के तरफ से वह सबसे पहले मेंके दिन उन्हों नहीं अनौंस किया था कि हम किसी भी student के exam नहीं लेंगे और जो भी decision लिया जाएगा वो student को देख के लिया जाएगा उनके parents को देख के लिया जाएगा और ऐसे situation पर exam conduct करवाना really काफी problem होगा तो जिसके वसा हम student के exam नहीं लेंगे लेकिन उसके बावजूड भी governor of महारास्ता ने later link के हमारे cm को दिया कि आपने decision लिया हुआ student को लेकि ये गलत decision है आपने काफी rules and regulation को crack किया हुआ है काफी act को नुकसान पोचाया हुआ है आपको exam लेना ही चाहिए ऐसा हमारा opinion है लेकिन हमारे cm ने भी reply में यही का है कि हमारे जो निर्न है वो change नहीं होगे और उदे सावन सर ने भी live आके facebook पे अपने twitter account पे उन्होंने एक video post किया था कि जो हमने एक बार हमारे cm ने बात की हुई है तो जो भी decision लिया जाएगा वो student के hit में लिया जाएगा गलत नहीं लिया जाएगा तो दोस्तों अब मैं इसके उपर अपना opinion देता हूँ कि दोस्तों जो भी हमारे governor है ना जो यह exam conduct करवा रहे मैं जो भी मैं उनको support नहीं करूँगा जो यह national student union of India है दोस्तों मैं इनको जरूर support करूँगा because इन्होंने जो letter लिखा है बहुत सही letter लिखा हुआ है कि change the governor और reason ने उसके पीछे में बताता है या नहां कोई फरक नहीं परता लेकिन जितने student भाहर निकलेंगे अपने family को छोड़के अपने घरबार को छोड़के लेकिन वह जब भाहर आएंगे और सभी से एक दुसरे से मिलेंगे तो definitely उनको कोई 90 हो सकता है और मेरा तो ऐसे कि कोई क्यों घर से भाहर निकल रहा है सब घर के अंदर एक्जाम लेना था जब इनको इतना था तो ओपन बुक सिस्टम इन्होंने बोला हुआ था जो medical student के लिए था वह अप्लाय करते हैं पहली बात तो यह situation पर एक्जाम ही नहीं लेना चाहिए तो यह एक्जाम का जो यह problem चल रहा है तो गौर्णर ऑफ महारास्त्रा को तो request है कि वह ना ले तो best है और अगर उनको समझ में नहीं आता कोई चीज़ तो कोई बात नहीं है इन्होंने जो लेटर लिखा है उनको पूरा support कीज़े कि गौर्णर ऑफ महारास्त्रा क आप क्या चाहते हैं मुझे जरूर वीडियो में कमेंट करके बोलिए और वीडियो अच्छा लगे तो प्लिस लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिए और अपने दोस्तों को तो जरू सहर कीज़े कि ज्यादा से जादा लोगों में यह वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोग अवेर हो और हो सके तो जो हमारे अमीर सेख है इनके भी ट्वीटर अकॉंट पर जाके आप जरूर कमेंट करिए कि हम आपको सपोर्ट करें और सभी स्टुड़न ऐसा करें तो आई होब कि इन्हें भी काफी मोटिवेशन मिलेगा और यह सभी स्टुड़न को डेफिन